बग्गा मामा के Clickbait टाइटल्स खत्म होने का नाम ही नहीं ले रहे हैं। वो बात और है बार बार चेंज कर दिए जा रहे हैं। कम्युनिटी पे भी शेयर किया जा रहा है, जहाँ पे व्यूज़ थोड़े से कम हो जाते हैं, कम्युनिटी पे शेयर किया जाते हैं। गोवा में ऐसा होगा सोचा ना था, जबकि वीडियो में जाके देखें तो कुछ नहीं भैया, आराम से प्रॉपर व्लॉग है, कुछ भी नहीं है, घूम रहे हैं क्रूज वगैरह। उधर छुटकन्नी जी जी ने टर्निंग पॉइंट बताते हुए टाइटल डाला है है ना? और उसमें तारीफ़ अपनी बहन की खूब की जा रही है और सासू माँ बड़कन्नी की मेरी बेस्ट फ्रेंड हाँ मेरी फ्रेंड है और मेरी जोड़ी हमेशा से बहुत अच्छी रहती है। खैर, उनका तो चल रहा है, वो लोग भी पहुँचने वाले हैं भैया मुंबई, या मुंबई से क्या गोवा आ रहे हैं या फिर यहाँ जो नया जोड़ा है वो उनको वहाँ पे मुंबई में ज्वाइन करेगा, ये तो आने वाले वीडियोस में ही पता चलेगा। लेकिन बग्गा का जो दूसरा वीडियो आ गया है, वाटरफॉल में ये गलती कर दी, पानी में नहाना महँगा पड़ा आंचल को। गलती क्या कर दी? ओ माई गॉड, अब लोग सोचेंगे इस तरह के टाइटल्स कि कुछ तो हुआ तो भागे भागे जाएँगे और व्यू दे के आएँगे। तो बग्गा मामा ने सोचा चलो भाई इस तरह के टाइटल्स डालो, लेकिन भैया हम हैं ना यहाँ पे बताने के लिए, असल में कुछ भी नहीं हुआ। DoodhSagar Waterfalls, हाँ जी, बहुत सुंदर, बहुत अच्छा व्यू, और स्पेशली जब चेन्नई एक्सप्रेस आई थी उसके बाद से ये जो वाटरफॉल है ये बहुत फेमस हो गया, लोग दूर दूर से आते हैं देखने। तो भाई बग्गा को पता नहीं था, लेकिन आंचल ने बताया कि यहाँ पे DoodhSagar Waterfalls गोवा में ही है। तो बग्गा ने सोचा, वैसे इससे पहले वाला वीडियो क्रूज का, उसके बारे में मैंने बताया, जिसने नहीं देखा जाके देख लीजिए, है ना। वाटरफॉल में ये गलती कर दी, पानी में महँगा पड़ा नहाना आंचल को, तो ऐसा कुछ भी नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ Clickbait है, कुछ भी महँगा नहीं पड़ा, ठीक है, सिर्फ ये भीड़ जुटाने के लिए Clickbait किया गया है। चलिए हम लोग बताते हैं आज के वीडियो में क्या हुआ। और इट्स मी स्वाति, कैसे हैं आप लोग? अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। बाकी वीडियो में आज के दिन ये लोग तैयार शियार होके, है ना, स्टार्टिंग में अपने रूम का, इन्होंने वैसे रूम टूर नहीं दिया अपना, ठीक है। उधर छुटकन्नी ने अपने वीडियो में रेड रेडिसन, क्योंकि खर्चा भैया वही कर रही हैं, कंटेंट उनका है तो वो ही दिखा रही हैं, उन्होंने हल्का सा दिया है, लेकिन यहाँ पे इन लोगों ने नहीं दिया। ये लोग अपने स्टार्टिंग करिए, इन्होंने मिरर में एक दूसरे को दिखा रहे हैं। बग्गी ने आंचल ने ड्रेस पहनी है, ठीक है, और बग्गे ने आज ऑरेंज कलर की शर्ट पहनी है, वो रेडी है। तुम्हारा फ़ोन तुम्हारे पास, मेरा फ़ोन मेरे पास। बग्गी ने मतलब आंचल ने स्टार्ट किया वीडियो बोलते हुए कि आप लोग देख रहे होंगे हम लोग तैयार श्यार होके जा रहे हैं, तो मैं इस ऐसे ही तैयार नहीं हुई हूँ, क्योंकि हम लोग आज जा रहे हैं तैयार होके वाटरफॉल देखने और जंगल सफारी। उससे पहले हम लोग ब्रेकफास्ट करेंगे। तो DoodhSagar Waterfalls, उससे बग्गे से पूछ रही थी और बग्गा आगे जा रहा है, देखो इनको मेरी कोई परवाह ही नहीं है। हाँ मतलब मैं पीछे से जा रही हूँ, इनको कोई देख, वैसे इनको पता है कि अभी होटल में ही है, यहाँ पे कोई टेंशन नहीं है। खैर आज बग्गे ने भाई बुफे, हो सकता है, देखिए इन लोगों को बुफे मिला है, सुबह का जो खाना है नाश्ता इसमें इंक्लूड होगा पैकेज में, तो वो दिखाया गया है और इसमें भरपूर मात्रा में। वैसे अभी तक खाने की अगर बात हो तो बाहर से ही खा रहे थे, आपने देखा था कल भी जब ये वहाँ पे क्रूज गए थे उससे पहले भी बाहर का ही खिला रहे थे। वो जो इन्होंने पूड़ी, वो जो गोलगप्पा डाल के इन्होंने जो सेव पूड़ी खिलाया था। लेकिन हाँ आज क्योंकि कॉम्प्लीमेंट्री है ब्रेकफास्ट तो वहाँ पहुँच चुके हैं और आंचल से दिखा रहे हैं आंचल को ये खाओ ये खाओ। और बहुत सारी चीज़ें मतलब sugar without sugar tea tea with sugar और पूड़ी, चने की सब्ज़ी, बाकी गोवन करी, बहुत सारी। देखिए, जब हम लोग कहीं भी नई जगह जाते हैं तो हम लोग डेफिनेटली बहुत सारी नई चीज़ें ट्राई करते हैं। खैर, शुक्र है, आंचल ने वो पोहा वगैरह तो नहीं खाया। पोहा था, उत्तपम हर चीज़ होती है, डोसा वगैरह तरह तरह के you know salads होते हैं, फ्रूट्स होते हैं, मिठाइयाँ होती हैं, सब दिखाई गई। लेकिन आंचल को बोल रहा था कि क्या लेना है, क्या लेना है। खैर, आंचल ने लिया भाई चना और पूड़ी। तो कह रहा था कि पंजाबियों का जो खाने का ब्रेक है वो पूड़ी और चने पे ही उतरता है। खैर, दाल की कचौड़ी, दाल की पूड़ी ये भी ले लो आंचल, तो खुद ही आ, उसको सर्व करके दिया है। फिर वहाँ पे आ, वो आराम से अपनी प्लेट लेकर टेबल पे आ रही है और साथ साथ और चीज़ें भी एक्सप्लोर कर रहे हैं जिसमें छोटे छोटे जो वहाँ पे बनाना होते हैं, स्मॉल बनाना, बाकी पीछे फ्रूट्स रखे थे, पियर वगैरह, वो बग्गे को नाम याद नहीं है। उसने सोचा चलो भाई डायलॉग ही थोड़ा भूल चुका हूँ तो कुछ और बात करता हूँ। स्वीट्स स्वीट्स भी इंडियन स्वीट्स रखी हैं, तो इंडियन स्वीट्स के नाम पे इनको बस बेसन ही पता है, तो बस बेसन ही इनके मुँह से निकला है। खैर, आगे जाके कॉर्नफ्लेक्स वगैरह रखे थे, चौकोस वगैरह बच्चों के रखे रहते हैं, जूसेस थे तरह तरह के, क्या लेना है क्या नहीं। खैर, ये लोग अपने टेबल पे आ जाते हैं। आंचल चाय का कप था, चाय ग्लास में चाय पी रही थी और बग्गा मामा खा रहा था, तो बग्गा मामा से कह रही थी आंचल भाई आराम से, ठीक है, फ्री का खाना है, इसका मतलब ये नहीं जितना खाया जाए उतना खा लो। तो बग्गे ने कहा कि नहीं, अभी तो भाई मैंने बस नमक ही चखा है, अभी तो खाना क्या, अभी तो हर चीज़ खानी है भैया, पेट भर के, ताकि खर्चा ना हो बाहर जाके तुम मांगो ना मुझसे। तो बग्गे मामा ने डोसा भी खाया, आंचल ने खोल दी पोल, भैया आज और भी चीज़ें खुली हैं। मतलब डोसे के बाद दो दो पूड़ी भी खाई गई सब्जी के साथ, चने की सब्जी, और साथ में तुमने और क्या खाया, तो कह रहा था फूल, ये पत्तियां वत्तियां भी मैंने खाई। नहीं, आपने बॉइल्ड एग भी खाया। ओ हो हो हो, बॉइल्ड एग। तो आ, फटाफट से बग्गे ने बोला कि काट काट काट, तो देख लो भैया ये चीज़ भी खुल गई। वैसे कुछ चैनल्स अंकुश पे बोलते हैं कि वो नॉन वेज खाता है, ये करता है, वो करता है, तो यहाँ देख लो भैया वो भी बॉइल्ड एग खाता है। तो बोलने से पहले ना, अभी तो बॉइल्ड एग की पोल खुली है, हो सकता है नॉन वेज भी खाता हो। वैसे पिछली बार वीडियो में बिरयानी बिरयानी कर रहा था, कौन सी बिरयानी पे उसने फटाफट से कट मार दिया था, ठीक है। तो मेन बात है, ठीक है खाने पे कमेंट नहीं करना चाहिए, लेकिन उसको सुनाने के लिए बहुत सारे लोग बोलते हैं ना कि वो ये करता है, वो वो खाता है, तो देख लो भैया खुल गई यहाँ पे पोल। खैर फिर उठ गए खाने के लिए और फिर बहुत सारी चीज़ें एक्सप्लोर कर रहे हैं। आंचल ने तो बस वो ग्लास में पी रही है चाय, बाकी उसने खा लिया है। और साथ साथ फिर वो कह रही मेरा जूस का मन नहीं है, बाहर जाके आराम से बैठ के। फिर बग्गा मामा ने यहाँ ही नहीं रुका, बग्गा मामा और भी देखने गया, फिर उसने अपने लिए कोई शेक वगैरह लिया, आंचल ने अपनी कॉफ़ी वगैरह लेके बाहर एंजॉय कर रहे हैं। खैर फिर ये लोग अपना बग्गा मामा खाना वाना खा के अपने रूम पे आए हैं और कह रहा है कि अब हम लोग निकलेंगे, हमारी कैब आ रही है और मेरे को अपनी स्कूटी वापस देनी है तो एक हज़ार रुपये जो सिक्योरिटी अमाउंट है वो मैं वापस लूँगा उनसे और कैब भी आ रही है और मैंने आंचल को कहा सामान वामान पैक कर लो, रूम क्लीन कराना है और फिर से वो अच्छे से क्लीन करके जाएँगे। और फिर अपने रूम में आके आंचल कहती है कि आप यही पहन के चलोगे तो बग्गा मामा कहता है हाँ मैं यही पहन के चलूँगा। जीन्स में गए हैं यहाँ से। खैर तू अपनी चप्पल रख ले। फिर ये लोग पैक वैक करके सामान नीचे आ गए हैं, कैब का वेट कर रहे हैं। इतनी देर में बग्गा कह रहा है कि हम लोग लग रहे हैं जैसे स्कूल के बच्चे होते हैं, कॉलेज में बच्चे होते हैं ना, ऐसे बैग टांग के घूमते हैं, तो हम लोग वैसे लग रहे हैं, मैं एक साइड से बैग टांग लेता हूँ। फिर आंचल से रिएक्शन पूछता है कि तुमको कैसा लग रहा है, तो उतनी देर में आंचल कहती है मुझे तो घूमने में मज़ा ही आ रहा है। फिर उसके बालों का मजाक उड़ा है, ये कैसे तूने कैसे बाल कटवा लिए हैं। फिर लोग फिर कह भी रहा है हंस के कि लोग कहेंगे सुबह सुबह से स्टार्ट हो गया, हम दोपहर को इसका मजाक उड़ाएंगे। मतलब उसके बालों पे कुछ उसने कमेंट किया था कैसे बाल कटवा लिए हैं। फिर गाड़ी में बैठ के सो गया बग्गा, तो आंचल ने थोड़ा सा शूट किया है, उसके पास जा जा के पास जा जा के शूट किया जा रहा था। पहुंच चुके हैं अपनी डेस्टिनेशन पे। वहाँ पे आ, मेरे ख्याल से कैब जाती है और वहाँ पे कैब छोड़ती जहाँ पे, वहाँ से भी थोड़ा डिस्टेंस है जहाँ पे ट्रैक करके आप लोगों को जाना होता है। प्रॉपर जो लाइफ जैकेट्स हैं वो भी पहनाई जाती हैं। यहाँ पे आगे टिकट्स वगैरह ली जा रही हैं और साथ में ये लोग क्यू में खड़े हैं। तो आंचल कहती है कि ऐसा लग रहा है जैसे हम लोग कतार में जब वैष्णो देवी माता के यहाँ जाते हैं वहाँ पे भी खड़े होते हैं। फिर वो दिखाई जाती है, देखो यहाँ पे भी गाय है। मुझे आंचल मतलब कैसा तुम कैसी कभी कभी बातें करती हो भाई, गाय हर जगह ही होती है, भैंस हर जगह ही होती है, मतलब थोड़ा सा तो अपना कॉमन सेंस है ना। खैर ये लोग लाइन में खड़े होते हैं, फिर बग्गा को याद आता है, बग्गा जीन्स में आ गया और बग्गा ने भैया यहीं पे आके अपनी शॉर्ट वगैरह चेंज करी है। आंचल कह रही है कि मैंने तो इनको बोला था रूम में, इन्होंने मेरी बात नहीं सुनी। और बग्गा कहता है सब लोग यहाँ पे इसी में जा रहे हैं, जीन में, जीन उतार दी है मैंने, मैंने शॉर्ट्स पहन ली है। फिर आगे चल रहा है तो बग्गा कह रहा है कि सारा सामान हम लोगों ने रख दिया, बस ये बैग मैं ले आया हूँ क्योंकि हमें खाने पीने के लिए कुछ ना कुछ चाहिए होता है। और जीन्स भी मैंने उतार के रख दी है, शॉर्ट्स पहन लिए और ये बैग भाई बड़कन्नी जिज्जी ने दिया था। खैर वहाँ पे वेट कर रहे हैं अपनी लाइन के लिए। पीछे से एक आंटी जी कह रही है कि ये वाटर प्रूफ बैग है, इसमें फ़ोन रख लो और लोग वहाँ पे जाके नहाते हैं। तो बग्गा मामा कह रहे हैं कि नहीं नहीं हमको ये नहीं चाहिए, नहीं चाहिए। उन आंटी को भी लिया है वैसे वीडियो में, साथ साथ आंचल को आइसक्रीम चाहिए, आंचल का गला ख़राब है फिर भी उसको आइसक्रीम चाहिए। फिर ये लोग आ गए हैं ऊपर, वेट कर रहे हैं अपनी जो कैब आएगी जिससे जाना है। और चेक पोस्ट पे यहाँ पे खूब सारी इनका तो जो गाड़ी आएगी वो बीस बाईसवां नंबर है, हम लोग वेट कर रहे हैं बैठ के। बाकी यहाँ पे बहुत सारे लोग हैं, देखो यहाँ पे <clears throat> cab से ही जाना होता है और बाकी वहाँ से फिर हम लोग पैदल जाएँगे। फिर वहाँ पे बैठे बैठे बग्गा मामा बग्गी को दिखा रहा होता है, देखो बोर हो गया बात बात कर रहे होते हैं, सब लोग वहीं पे वेट कर रहे हैं। मैं थोड़ा सा गाड़ी में भी सो गया था और मैं यहाँ पे आराम से बैठ गया हूँ, वेट कर रहे हैं, सब लोग वेट कर रहे हैं यहाँ पे गाड़ी का, अपनी कैब का। इतनी देर में बग्गे ने दिखाए बंदर, भाई यहाँ के बंदरों की देखो जो पूंछ है वो कितनी लंबी है, हैं? हमारे यहाँ के जो हिमाचल के बंदर है उनकी पूंछ छोटी रह गई, वो एक दूसरे की पूंछ पकड़ते रह गए यहाँ पे देखो, तो इन लोगों से कुछ सीखो। फिर इनकी कैब वगैरह आई है, उसमें बैठे हैं, थोड़ा थोड़ा दिखाया जा रहा है, बीच का व्यू दिखाया जा रहा है। फिर जहाँ से इनको ट्रैकिंग करनी है, मतलब वहाँ पे ये आ चुके हैं और वहाँ पे इनको जो लाइफ जैकेट है वो भी पहन ली गई है, मिला पहना दी है। बाकी किसी I think driver से बात बात कर रहे थे, आंचल को वहाँ पे छोड़ के फिर आंचल से बोल रहे हैं कि अब यहाँ पे हम लोग बहुत चीज़ें देखेंगे। तो आंचल कहती इसीलिए तो पैसे खर्च किए हैं। बग्गे ने बीच में ये बताया था अगर हम लोग अकेले जाते गाड़ी से तो हमको पैंतीस सौ देने पड़ते, लेकिन हमने शेयरिंग में पाँच लोग की की है, उसमें बारह सौ ही पड़े हैं हमें। तो कह रहा है इस लड़की ने तो मुझे कंगाल कर दिया। तो अब आंचल ने बोला ये चीज़ बार बार थोड़ी होती है, हम लोग कहीं फिर से बाद में घूमने जाएंगे, लेकिन ये तो पहली। फिर बग्गा कहता है हाँ गोवा बार बार नहीं आएंगे। तो आंचल ने बोला नहीं गोवा की बात नहीं कर रही हूँ, ऐसा टाइम मतलब हनीमून पीरियड ये बार बार नहीं आता है। फिर जो वहाँ पे भैया थे कैब वाले, उनसे बात की जा रही है कि वहाँ पे आ, मतलब DoodhSagar स्टेशन का भी पूछा जा रहा है, तो वो कह रहे हैं बहुत ऊपर जाके है और कितना टाइम लगेगा, फोर्टी मिनट्स, फिर वहाँ से पैदल भी जाना होगा। तो कुल मिला के लाइफ जैकेट पहन ली गई है और फिर ये लोग वहाँ पे पहुँच गए हैं जहाँ से ट्रैकिंग करनी है। और आंचल से पूछ रहा है क्या तुम तैयार हो, तो वो कह रही है हाँ मैं तैयार हूँ। ट्रैकिंग करते करते ये लोग निकल चुके हैं, रास्ता भटक रहे हैं, भैया पूछ भी रहे हैं फिर पीछे से कि क्या हम सही जा रहे हैं। और ये जो DoodhSagar Waterfalls है ये मैं हमेशा से चाहता था, वैसे तो मैं हिमाचल में बहुत सारी जगह मैंने देखी है, बट ये मैंने चेन्नई एक्सप्रेस में देखी थी, तो बहुत अच्छा व्यू था, तो इसलिए हम लोग, मेरे को पता नहीं था कि ये गोवा में है, तो मुझको आंचल ने बताया, फिर हम लोगों ने ये प्लान किया। जाते जाते भैया वो जो लाइफ जैकेट है उससे वो परेशान थी आंचल, वो ऊपर से आ रही है, तो वो कहता है नहीं ये हमारी सेफ्टी के लिए ही है, वहाँ पे पानी है और वहाँ पे जो आ, पानी का लेवल है काफ़ी मतलब गहरा पानी होता है, इसलिए लाइफ जैकेट देते हैं। वैसे डूबता कोई भी नहीं है वहाँ पे, लेकिन you never know है ना, थोड़ा सा सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू से होता है। फिर आगे से एक आंटी आ रही होती है, आंटी की हेल्प करी आंचल ने, तो बग्गा मामा ने उसको शूट करते हुए देखो आंटी का हाथ पकड़ के उनको आ, मतलब हेल्प करी है, तो मेरा दिल जीत लिया आंचल तूने, और मैं भी ऐसी हेल्प करता हूँ, बहुत अच्छा लग रहा है। आंचल आके बोलती है कि देखो मैंने हेल्प करी ना उन आंटी की, तो आंटी ने बोला what a lovely girl, और पीछे से भी किसी ने बोला कि लड़कियां तो अच्छी होती ही हैं। तो फिर आगे जाके देखो सब मुझे कॉम्प्लीमेंट देते हैं, सिर्फ आप मुझे कॉम्प्लीमेंट नहीं देते हो, मुझे डांटते रहते हो। बग्गा ने सोचा चलो भाई, फिर गाना गाया कि तारीफ नहीं करता हूँ, तारीफ करूँ क्या उसकी जिसने तुम्हें बनाया।
इसके बाद बग्गी नाराज़ थी, थोड़ा थक भी गई थी तो कहती है कि मुझे ऐसा क्यों लग रहा है, आपने पक्का बोला होगा कि ये इस तरह से वॉक करेगी तो थोड़ी पतली हो जाएगी। तो बग्गा कहता है, नहीं, मैंने ऐसा कुछ कहा नहीं है और मेरी राय लोगों को तो अच्छी लगती है मेरे एग्ज़ाम्पल लेकिन इसको अच्छे नहीं लगते हैं। वैसे थोड़ा बहुत वॉक कर भी लेगी, लेकिन शाम को अगर बर्गर खा रही हो, सैंडविच खा रही हो हाँ तो उससे फिर कहाँ से पतली होगी? तो बग्गी मुँह देखती है और फिर हो जाती है थोड़ा सा नाराज़। खैर, ये लोग आगे चलते जाते हैं, चलते जाते हैं, फिर पहुँच जाते हैं फाइनली DoodhSagar Waterfalls. बहुत सुंदर वाटरफॉल है। अब वहाँ पे थोड़ा बहुत शूट किया है। यही मतलब सब लोग पानी में होते हैं, काफ़ी लोग बैठे होते हैं। तो ये आंचल को, आंचल का मन है कि अंदर पानी में जाना, उधर बग्गा मामा कहता है, नहीं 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 जाना, हम लोग को वापस टू ट्वेंटी में निकलना है, गीले हो जाएँगे। तो आंचल कहती है, तब तक तो सूख भी जाएँगे, जाए ना जाए। पहले बग्गा मामा जाता है, पानी बहुत ठंडा है, आगे तक जाता है, वहाँ पे लोग थे तो पहले वो कहता है पानी ठंडा है और गहरा भी है, लेकिन हाँ लाइफ जैकेट है और इससे हम लोग डूबेंगे तो नहीं। खैर अपनी स्विमिंग वहाँ पे जाके स्विमिंग कर रहा होता है बग्गा मामा। फिर आंचल धीरे धीरे आती है, वो भी उसको भी लेके जाता है, वहाँ पे कुछ लोगों का ग्रुप है तो वो लोग इंजॉय कर रहे होते हैं। खैर थोड़ा बहुत वहाँ पे शूट करके वीडियो बना के फिर ये लोग निकल चुके हैं। आंचल कहती है आप चलते हैं, और बग्गा कहता है कि बहुत अच्छा लगा, यहाँ का बहुत अच्छा एक्सपीरियंस था। और सितंबर अक्टूबर में यहाँ का जो फॉल है पानी ज़्यादा होता है तो हम फैमिली के साथ आएँगे। मतलब आ, फैमिली जैसे आंच उसने बोला था आंचल ने, मम्मी पापा सासू माँ दीदी सबको लेके आएँगे। तो देखते हैं इनका नेक्स्ट प्लान कब बनता है। खैर ये लोग नीचे आ रहे होते हैं और फिर ये कहता है कि ऊपर कोई दुकान नहीं थी खाने पीने की, जहाँ से हमने कैब ली थी नीचे से, बेसिकली वहीं पे होता है खाने पीने को। और यहाँ पे आप लोगों को याद रखना है कि कोई भी बॉटल या फिर कोई प्लास्टिक पॉलीथिन आपको ऐसे गिरानी नहीं है। नीचे आते आते फिर इनकी कैब आती है, कैब में बैठ जाते हैं और कैब में बैठते बैठते ड्राइवर से बात करते हुए आते हैं कि यहाँ पे मसाले मिलते होंगे, मसाले, फिर ड्राई फ्रूट्स की बात होती है, काजू, भाई काजू तो मिलते ही हैं गोवा में और लोग लेके भी जाते हैं। तो उसकी बात करते करते काजू के आलमंड्स, उसके पेड़ वगैरह हैं, ड्राइवर बताता है। फिर वो उस पर आता है कि यहाँ पे नारियल पचास रुपये का इतना महँगा क्यों मिलता है, तो वो कहता है कर्नाटका से मंगाते हैं, ड्राइवर बताता है। यहाँ पे तो ये लोग सूखा करके, मतलब सूखा नारियल को उसका तेल वगैरह निकालते हैं। इस तरह से बात करते करते वीडियो इनका हुआ है एंड। लेकिन जो इन्होंने टाइटल में जो इतना भयंकर भयंकर चीज़ें लिखी हैं, इसके पहले भी इन्होंने कम्युनिटी पे शेयर किया था कि गोवा में ऐसा क्या हुआ है ना, जो इन्होंने लिखा था कि गोवा में ये सब होगा सोचा नहीं था, तो ऐसा कुछ भी नहीं था। बाकी वाटरफॉल में ये गलती कर दी, पानी में नहाना महँगा पड़ा, तो इसमें भी ऐसा कुछ भी नहीं था, सिर्फ और सिर्फ Clickbait है, लोगों को भटकाने के लिए, ज़्यादा व्यूज़ कमाने के लिए, ज़्यादा क्राउड हमारे चैनल पे आए। तो ये यहाँ घूम रहे हैं। बाकी बड़कन्नी जिज्जी अब दिखाएँगी सिद्धि विनायक। छुटकन्नी ने बोला कि घर पे हम लोग रहने से पहले हमने सोचा हुआ था, मैंने और मेरी बड़कन्नी बहन ने, कि हम लोग घर पे रहने की शुरुआत करेंगे सिद्धि विनायक वहाँ पे मत्था टेक के। खैर थोड़े दिन और रुक जाती, बग्गी तुम्हारे साथ आ जाती, उसके साथ टेक लेते। नहीं जी, चैन थोड़ी पड़ेगा वहाँ पे, वो लोग घूम रहे हैं, हम कैसे रुक जाएं। तो भगवान को भी इन्होंने कंटेंट बना ही लिया। खैर कितनी श्रद्धा, कितनी भक्ति और कितना ये लोग मानते हैं भगवान को, ये आप लोगों को भी पता है, सबने देखा है। चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much. क्या पूरी फैमिली अब मिलेगी गोवा में या पूरी फैमिली बग्गा बग्गी को ज्वाइन करेगी मुंबई में, ये तो वक्त ही बताएगा। आप लोगों को वीडियो कैसा लगा नीचे जरूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching. Bye bye and take care.